बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ पाक स्टडी के मोस्ट Important 500 की जो प्लेलिस्ट बना रहा हूँ ना गाइस, उसका पहला पार्ट आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिसमें 1 से लेकर 100 तक Mcqs गाइस आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। गाइस एक चीज़ नोट कीजिएगा, ये पाक स्टडी का मतलब गाइस pak Indo history ही लगा लें, क्योंकि गाइस हम 712 से स्टार्ट करेंगे और 2022 तक के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं ना और जो आए हुए हैं सबको गाइस कवर करेंगे। तो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता है, आप किसी भी जॉब का टेस्ट देने जाएँ तो पाक स्टडी से रिलेटेड मीन के pak Indo history से रिलेटेड लाजमी क्वेश्चन पेपर में बनते हैं, तो उसी पार्ट को अच्छे से मीन के each and everything guys cover करने जा रहे हैं यानी 500 Mcqs में। तो आपने ये वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, इंशाल्लाह ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है। So guys without any further delay let's begin. Guys आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, who first supported the Pakistan resolution 1940। Guys जैसा कि क्वेश्चन में पूछ रहा है कि पाकिस्तान रेजोल्यूशन, जिसे हम करारदाद पाकिस्तान भी कहते हैं, तो गाइस इसको सबसे पहले किसने मीन के सपोर्ट किया था? तो गाइस ये आपने याद रखना है चौधरी खलीकुज़्ज़मान ने। गाइस ये मोस्ट Important क्वेश्चन है, बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। और गाइस आपने ये भी याद रखना है, ये जो मौलवी फजलुल हक थे ना गाइस, इन्होंने प्रेजेंट किया था, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है, पाकिस्तान जो रेजोल्यूशन थी। फर्दर गाइस जो इसके ऑथर थे ना वो भी आपने याद रखना है, मोहम्मद जफरुल्लाह खान थे, ये भी गाइज आपने याद रखना है। ये भी क्वेश्चन मीन कि ये तीनों क्वेश्चन गाइज पास पेपर में आए हुए हैं। नेक्स्ट गाइज आ जाता है which Pakistani prime minister died during his office time. तो गाइज उस प्राइम मिनिस्टर का हमने नाम बताना है जो मीन कि अपने ऑफिस टाइम में ही वफात पा गए थे। तो गाइज आपने नाम याद रखना है Nawab Liaquat Ali Khan. Option A is the right answer. Next guys आ जाता है who took the oath of governor general of Pakistan from Quaid Azam. Guys oath होता है हलफ लेना, तो गाइज किसने मीन के हलफ लिया था एज आ गवर्नर जनरल जब कायदे आज़म मीन के हुए थे मुंतखब, तो किसने इनसे मीन के हलफ लिया था? तो गाइज आपने याद रखना है justice Abdul Rashid. Option C is the right answer. Guys ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। इसका इस क्वेश्चन है when Pakistan gave an application to the UN to become its member only one country opposite identify. तो गाइस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि जब पाकिस्तान ने एप्लीकेशन दी थी ना यूएन का मेंबर बनने के लिए, तो किस कंट्री ने मीन के मुखालफत की थी? तो गाइस आपने उस कंट्री का नाम याद रखना है Afghanistan. Option B is the right answer. Guys आज की वीडियो में थोड़े से क्वेश्चन आप लोगों के साथ वो शेयर करूंगा जो शायद आज तक आपने मीन के वो देखे भी नहीं होंगे, मीन के सुने भी नहीं होंगे। तो गाइस आपने ये वीडियो को बस कंप्लीट वॉच करना है और तमाम प्लेलिस्ट को वॉच कर लेना है। इंशाल्लाह गाइस ये मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का टेस्ट देने जाएंगे ना तो ज़्यादा से ज़्यादा जो क्वेश्चन पेपर में होंगे वो आपको मेरी ही ये प्लेलिस्ट से मिलेंगे। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा आज की वीडियो का, after the demise of Quaid Azam who became the president of Muslim League in 1948। तो गाइस कायदे आज़म की वफात के बाद जो प्रेसिडेंट बने थे मुस्लिम लीग के 1948 में, तो गाइस हमने उनका नाम बताना है। तो गाइस आपने याद रखना है चौधरी खलीकुज़्ज़मान थे। Option B is the right answer.
नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा, Hafiz Jalandhari is the author of national anthem of Pakistan which is contain in his book. Guys जैसा कि आप लोगों को पता है ना, हफीज़ जलंधरी ने पाकिस्तान का जो कौमी तराना तजवीज़ किया था, तो गाइज़ इन्होंने किस बुक में उसको मीन के कंटेन जमा किया था? तो गाइज़ आपने ये याद रखना है, चिरागे सहर उस बुक का नाम है। गाइज़ ये भी आपने याद रखना है। गाइज़ एक्चुअली क्वेश्चन में आपको मैं दो चीज़ें मीन के प्रोवाइड कर रहा हूँ। आपने एक तो नाम याद रखना है किसने, हफीज़ जलंधरी, ये तो बेसिक सा क्वेश्चन है, मीन के ये पुराना हो चुका है, एग्जामिनर थोड़ा सा डिफिकल्ट भी क्वेश्चन बना ही सकता है ना, तो गाइज़ ये आपने बुक का भी नाम पूछा जा सकता है। नेक्स्ट का इस क्वेश्चन है, identify the city which received Hilal Istiqlal for its heroic resistance during 1965 Indo Pak war. इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है, हमने उस सिटी का नाम बताना है कि जिन्होंने इनके हिलाल इस्तिकलाल जिनको रिसीव हुआ दिया गया है। तो गाइज एक्चुअली मैं उस सिटी का आपको बाद में नाम बताता हूँ। गाइज आप लोगों को पता है ना कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान उन्नीस सौ पैंसठ में इनकी एक जंग हुई थी। तो गाइज उस जंग में जो सियालकोट का सिटी था ना गाइज, इसने काफ़ी ज़्यादा मीन के रेजिस्टेंस रुकावट क्रिएट की थी दुश्मन के मुकाबले में। तो इसी वजह से इन्हें हिलाल इस्तिकलाल का इस सिटी को अवार्ड दिया गया है। ये आपने याद रखना है, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। Option C is the right answer. Next guys आ जाता है, at the time of independence there were numerous princely states in India, which state was the biggest in area. Guys आज की वीडियो में आपने ये बड़ी बड़ी स्टेटमेंट को क्वेश्चन को देखकर परेशान नहीं होना, मैं इसलिए तो आपको साथ साथ क्वेश्चन पढ़ने का तरीका भी बताता हूँ ताकि आपको पढ़ना आना चाहिए क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है। तो गाइज क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि इंडिपेंडेंस मीन कि आज़ादी के वक्त गाइज काफ़ी ज़्यादा ना जो स्टेट्स थी ना इंडिया में काफ़ी थी। तो गाइज हमने बताना है कि कौन सी स्टेट सबसे बड़ी थी, उसका नाम बताना है। तो गाइज आपने ये याद रखना है Hyderabad. Option A is the right answer. Next guys आ जाता है, under which constitution bicameralism was introduce in Pakistan. Guys ये इंट्रोड्यूस कब हुआ था ये तो मैं आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले ये आपने टर्म पहली बार सुनी होगी बाई कैमरलिज्म। तो गाइज मैं थोड़ा सा ब्रीफली बताता हूँ बाई कैमरलिज्म होता क्या है। गाइज बाई कैमरलिज्म एक्चुअली होता यह है कि गाइज इसमें दो हाउसेज आ जाती हैं गाइज, एक अपर हाउस, दूसरा गाइज लोअर हाउस। जैसा कि आप लोगों को पता है ना पाकिस्तान में अपर हाउस किसे कहते हैं गाइज, ये भी आपने याद रखना, क्वेश्चन बन सकता है। गाइज अपर हाउस सेनेट को कहते हैं, आपने नाम सुना भी होगा। और लोअर हाउस गाइज किसे कहते हैं, हमारी पार्लियामेंट को कहते हैं। ठीक हो गया। तो गाइज इसमें बेसिकली दो हाउसेज आ जाते हैं। तो गाइज जो बस आपने चीज़ याद रखनी है ना, ये बाई कैमरलिज्म गाइज उन कंट्रीज़ के लिए फेवरेबल होता है गाइज जिनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होती है। और गाइज क्वेश्चन में ये पूछ रहा है ये कब इंट्रोड्यूस करवाया गया था पाकिस्तान में, तो गाइज आपने ये याद रखना 1973 कॉन्स्टिट्यूशन में इसे इंट्रोड्यूस करवाया गया था पाकिस्तान में। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन है, what do you understand by Sir Creek it is. तो guys sir creek, guys creek का मतलब होता है आई मीन के पानी ज़मीन में दाखिल हो जाना। तो गाइस ये बेसिकली ना ये ना पानी का मीन के तनाज़ा है पाक इंडिया पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, ठीक है, मीन के डिस्प्यूट पाया जाता है। तो गाइस ये आपने बाउंड्री याद भी रखनी है, एक सिंध आ जाता है, मीन के एक तरफ सिंध है हमारा और दूसरी तरफ गाइस गुजरात की स्टेट मीन के इंडिया की स्टेट आ जाती है, ठीक है, वहाँ मीन के डिस्प्यूट पाया जाता है। तो गाइस ये Sir Creek basically Indo Pak boundary dispute in their maritime frontier, ये आपने याद रखना है। Option A is the right answer. Guys creek कहते भी मीन के पानी ज़मीन में दाखिल हो जाना, क्रीक इसे ही कहते हैं, ठीक हो गया। Next guys Pakistan first nuclear power station was built at Karachi in 1972 provided by. लोग क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि पाकिस्तान का सबसे पहला मीन के जो न्यूक्लियर पावर स्टेशन था ना गाइस, वो मीन के कब बनाया गया कराची में उन्नीस में। और गाइस किस कंट्री की मदद से गाइस ये हमने बनाया था? तो गाइस ये आपने याद रखना है कनाडा। गाइस ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। Option C is the right answer. Next guys geographically Kashmir is divided into three major parts. तो गाइस ज़मीनी लिहाज से कश्मीर को तीन हिस्सों में तकसीम किया गया है। तो गाइस आपने ये नाम याद रखने हैं, ये भी याद रखना है कितने हिस्सों में, तीन पार्ट्स में, ठीक है। और गाइस जिसका पहला नाम है जम्मू, दूसरा गाइस कश्मीर और दूसरा तीसरा guys Ladakh. Option A is the right answer. Guys ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा, the title of governor general was change to that of viceroy in the year. Guys ये जो गवर्नर जनरल का लफ्ज़ है ना, ये चेंज हुआ था वाइसराय में। तो गाइस ये किस ईयर में चेंज किया गया था? तो गाइस आपने ये याद रखना है अठारह सौ अट्ठावन में। Option B is the right answer. Next guys question है, the first movement launched against the British in India was. तो गाइस ब्रिटिश के खिलाफ जो सबसे पहली मीन के मूवमेंट मीन के लॉन्च की गई थी ना इंडिया में, तो गाइस ये आपने याद रखना है Swadeshi movement. Option B is the right answer. Next guys question है, which university had awarded the honorary degree of LLB to Sir Syed Ahmad Khan. Guys किस यूनिवर्सिटी ने एलएलबी डिग्री मीन के अवार्ड दिया था सर सैयद अहमद खान को? तो आपने गाइस याद रखना है university of Edinburgh. Option D is the right answer. Next guys question हमारा, when the foundation of Darul Uloom Deoband were laid down. तो गाइस ये आपने याद रखना है अठारह सौ सड़सठ में। Option C is the right answer. Next guys आ जाता है, when Sheikh Mujibur Rahman started disobedience movement before Dhaka fall. Guys disobedience movement कहते हैं नाफरमानी की जो तहरीक चलाई गई थी ना, तो गाइस हमने बताना है ढाका मीन के ढाका को अलहदा होने से पहले कब मीन के चलाई गई थी। तो गाइस आपने ये डेट याद रखनी है मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर में। Option C is the right answer. Next guys question है, the Cripps mission visited India during the regime of. तो गाइस क्रिप्स मिशन किसके दौरे हुकूमत में मीन के इसने विजिट किया था? तो गाइस आपने ये याद रखना है Lord Linlithgow. Option A is the right answer. Next guys question है, incidents of Kanpur mosque occurred in. तो गाइस ये कानपुर मस्जिद का जो सानिया था कब मीन के वाक़या हुआ था? तो गाइस ये आपने याद रखना है उन्नीस सौ तेरह में। गाइस क्वेश्चन में कानपुर मस्जिद का मीन के जिक्र हो रहा है तो मैं ब्रीफली थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि मैं ऐसे ही आपको रट्टा नहीं लगवाना चाहता। तो गाइस कानपुर मॉस्क का वैसे तो मैं आपको तफसील में बताऊं तो पंद्रह से बीस मिनट लग सकते हैं, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफली बताना चाहता हूँ। गाइस एक्चुअली ये ऐसे हुआ था गाइस उन्नीस सौ आठ की बात है। गाइस यूपी की ना सूबाई हुकूमत ने ना सड़कों को चौड़ा करने का मीन के खुली करने का फैसला किया। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा सड़कें थी, लेकिन एक सड़क ऐसी थी जिसके मीन के उसको चौड़ा करने के लिए ना मीन के ना उस उसके रास्ते में मंदिर भी आ रहा था और मस्जिद भी आ रही थी। तो गाइस उन्होंने क्या किया, मंदिर को गिराने की बजाय ना मीन के सड़क का डायरेक्शन चेंज करके ना गाइस जो सामने मस्जिद आ रही थी मंदिर के सामने मीन के बिल मुकाबला ना गाइस मीन के मस्जिद भी थी। तो गाइस जब डायरेक्शन चेंज की ना तो मस्जिद का मीन के हिस्सा आ रहा था। तो गाइस उन्होंने एक सोचा मीन के उन्होंने फैसला किया कि मस्जिद का जो वज़ू खाना और वाशरूम वगैरह आते थे उनको मीन के उन्होंने गिराने का फैसला कर लिया, अपने मंदिर को नहीं, क्योंकि गाइस उनकी अक्सरियत ज़्यादा थी।
तो गाइस मुसलमानों को जब पता चला तो उन्होंने मज़ाहमत की, लेकिन गाइस मीन के 1913 में इस मस्जिद को जो वज़ू खाना और वाशरूम का अलग जो पार्ट था ना गाइस वो मीन के गिरा दिया गया, ठीक है। तो गाइस मुसलमानों को काफ़ी ज़्यादा मीन के इस वाक़े के बाद मीन के गुस्सा आया। तो गाइस उन्होंने क्या किया, ये जो ईंटें मीन की दीवार गिराई गई थी ना जो भी पार्ट, तो गाइस उन्होंने बगैर मीन के वो सीमेंट सीमेंट तो खैर उस वक्त नहीं था, बगैर मिट्टी की उन्होंने ना खड़ा कर दिया। तो गाइस जब वो खड़ा कर रहे थे ना उसी दिन ही ना मीन के उनकी जो इंतज़ामिया पुलिस थी, तो गाइस उन्होंने ना सरेआम फायर करना शुरू कर दी। तो गाइस उस वक्त आपने ये याद रखना है सोलह मुसलमान शहीद हुए थे, ठीक हो गया। तो गाइज़ उस वाक़े के बाद फिर काफ़ी ज़्यादा मीन के नोटिस लिया गया। तो एटलीस्ट जो आखिर जो नतीजा निकला ना, तो गाइज़ उन्होंने क्या किया कि इसके ना आठ फुट जो ऊपर है ना गाइज़ वैसा ही जो गिराया था वज़ू खाना और मीन के जो गुसल का दूसरा वाशरूम, तो गाइज़ वो बनाए गए, नीचे आमदरफ्त के लिए वो रास्ता बना दिया गया। लेकिन गाइज़ इस वाक़े के बाद मुसलमानों को बहुत ज़्यादा सियासी शऊर आ चुका था और काफ़ी ज़्यादा मीन के नफ़रत मुसलमानों और अंग्रेज़ों के दरमियान और हिंदुओं के दरमियान बढ़ गई थी। तो गाइज़ ये था कानपुर मॉस्क से रिलेटेड। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको थोड़ा सा ब्रीफली आइडिया हो चुका होगा। वैसे हम लेक्चर्स में इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है, बड़ा मज़ा आएगा गाइस हिस्ट्री से रिलेटेड जब कोई भी वीडियो होती है ना, मेरी तो फेवरेट है, बाकी आपकी कैसी है आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है, one of the son of Gandhi embraced Islam, what was his Islamic name? तो गाइज़ जैसा कि आप लोगों को पता है ना, गांधी का एक बेटा जिसने इस्लाम कबूल किया था, तो गाइज़ उसका क्या नाम था, इस्लामिक नाम हमने बताना है। तो guys Mohammad Abdullah, option A is the right answer. Guys ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जितने क्वेश्चन वैसे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ये गाइज मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गाइज आए भी हुए हैं और आ भी सकते हैं, ठीक हो गया, मीन के इन्हीं पाँच सौ में से एग्जामिनर हटके नहीं जाएगा इंशाल्लाह। Next guys, who was the second speaker of legislative assembly of Pakistan? तो गाइज आपने याद रखना मिस्टर अब्दुल वहाब थे, option A is the right answer. Next guys question है, who was the first women major general of Pakistan army? तो गाइस पहली मेजर जनरल हमने पाकिस्तान आर्मी में बताना है Mrs Shahida Malik, option B is the right answer. Who was the chief justice chairman of federal Shariat court? Guys पहला हमने चीफ जस्टिस बताना है शरीयत कोर्ट का, फेडरल का। तो गाइस ये आपने याद रखना है justice Salahuddin, option D is the right answer. Next guys question हमारा, who was the first Muslim chief of staff of Pakistan army? तो गाइस पाकिस्तान आर्मी के पहले मुस्लिम चीफ कौन थे? तो गाइस आपने याद रखना है general Tikka Khan, option C is the right answer. Next is what was the term of National Assembly under the constitution of उन्नीस सौ बासठ? तो गाइस उन्नीस सौ बासठ के कॉन्स्टिट्यूशन में नेशनल असेंबली की कितनी मुद्दत? तो गाइस आपने ये याद रखना है फाइव ईयर्स, अभी वैसे पाँच साल ही है। Next is what is the maximum water storage level of Mangla dam? तो गाइस मैक्सिमम स्टोरेज लेवल हमने बताना है। तो गाइस आपने ये याद रखना है पंद्रह सौ पचास feet, option C is the right answer. Guys इन्हीं वन हंड्रेड में, इन्हीं पाँच सौ मीन के एमसीक्यूज की प्लेलिस्ट में गाइस मैंने हर टाइप के, जैसा कि पाकिस्तान की ज्योग्राफी पोजीशन आ जाती है, पाकिस्तान का माउंटेन सिस्टम, रिवर सिस्टम, इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस आ जाती हैं, ठीक है, इसके अलावा जो भी ऑथर्स की बुक्स आ जाती हैं, फर्दर जो हिस्ट्री से रिलेटेड वो तो साथ साथ मैं क्वेश्चन शेयर कर ही रहा हूँ ना, मीन के उनको भी मीन के कवर करना है, ठीक है, उनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन, जैसा कि ये मीन के मंगला डैम से रिलेटेड है, तो इसी तरह जो जो क्वेश्चन बनते हैं ना वो भी मैं इन्हीं पाँच सौ एमसीक्यूज में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ठीक है।
नेक्स्ट गाइस आ जाता है dash was appointed as the first chief in commander of Pakistan army after the independence. तो गाइस आज़ादी के बाद पाकिस्तान के जो पहले मीन के चीफ इन कमांडर थे ना आर्मी में, तो गाइस वो कौन से मीन के अपॉइंट हुए थे? तो गाइस आपने याद रखना है Mazarvi. Option D is the right answer. Next guys question हमारा first governor of Punjab after independence. तो गाइस आज़ादी के बाद पहले गवर्नर कौन से थे पंजाब के? तो गाइस आपने ये याद रखना है Francis Monteiro. Option B is the right answer. Islamabad became capital of Pakistan in. तो गाइस इस्लामाबाद कब इनके दारुल खिलाफा बना था पाकिस्तान का? तो गाइस 1960 में। Option C is the right answer. पहला गाइस कौन था, था कराची, ये भी आपने याद रखना है। Balochistan acquired the status of a province in. तो गाइस बलोचिस्तान को कब मीन के अपना स्टेटस मिला था एज अ प्रोविंस मीन के सूबे के तौर पर? तो 1970 में। Option D is the right answer. Next की first session of the first constitution assembly of Pakistan was held on. तो गाइस जो पहला सेशन हुआ था ना हमारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ऑफ पाकिस्तान, तो गाइस आपने वो डेट याद रखनी है। गाइस वो डेट थी 11 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पहला सेशन हुआ था। Option A is the right answer. The length of coast of Pakistan is dash miles. Guys coast कहते हैं साहिली पट्टी, इनके साहिल को कहते हैं। तो गाइस कितनी लेंथ है पाकिस्तान की साहिल की? तो गाइस आपने ये याद रखना है 650 miles. Option D is the right answer. The objective resolution was passed in. तो गाइस ये आपने याद रखना है कब पास हुई थी, मार्च उन्नीस सौ उनचास में। Option D is the right answer. Next guys Pakistan joined the defence pact with Anglo American bloc in. तो गाइस कब ज्वाइन किया था डिफेंस पैक्ट को? तो गाइस आपने ये याद रखना है उन्नीस सौ चौवन में। Option B is the right answer. Next guys Quaid Azam resign from the membership of Indian National Congress in. तो गाइस कायदे आज़म ने कब रिजाइन दिया था इंडियन नेशनल कांग्रेस से? तो गाइस हमने उस ईयर का नाम बताना है उन्नीस सौ बीस में, ये आपने याद रखना है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा about whom Quaid Azam had stated that he was his chief lieutenant and right hand. तो गाइस कायदे आज़म किन किसके बारे में कह चुके हैं? मीन के ये हमारे राइट हैंड थे, मीन के किन को राइट हैंड कहते थे, चीफ लेफ्टिनेंट भी कह चुके हैं। तो गाइस आपने याद रखना लियाकत अली खान को, इनको माना जाता है राइट हैंड कायदे आज़म का, ठीक है। Option A is the right answer. Next guys question हमारा who was the first president of Pakistan. तो गाइस आपने याद रखना है Sikandar Mirza. Option D is the right answer. Next guys question है bicameral system of legislature was introduce in Pakistan under the dash constitution. तो गाइस मैंने आपको बाईकैमरल का बताया हुआ है, तो कब मैंने मीन के अभी बताया क्वेश्चन में, तो गाइस उन्नीस सौ तिहत्तर में, ये आपने याद रखना है। सॉरी ये वैसे क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, तो आपने ये वैसे ये याद रखना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है Islam was declared as a state religion in the constitution. तो गाइस किस आइन में मीन के डिक्लेयर किया गया है इस्लाम को? तो गाइस आपने ये याद रखना है उन्नीस सौ तिहत्तर के आइन में, ठीक हो गया। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है who was the civilian chief martial administrative in Pakistan. तो गाइस आपने ये याद रखना, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, मीन के मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन और most important. Zulfikar Ali Bhutto guys थे civilian chief marshal.
नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है Pakistan became a member of, guys ये आपने इनका एब्रीवेशन नाम guys non align movement, guys abbreviation भी याद रखना है। तो कब मेंबर बना था गाइस पाकिस्तान, तो गाइस आपने वो ईयर याद रखना है उन्नीस सौ उनासी में। Option D is the right answer. Next guys question है the first constitution of Pakistan was abrogated by, guys abrogate होता है मनसूख करना, तो पाकिस्तान का जो पहला आइन था ना ये किसने मनसूख किया था, तो गाइस ये आपने याद रखना है सिकंदर मिर्ज़ा ने, और ये पाकिस्तान के पहले प्रेसिडेंट भी हैं, ये भी आपने याद रखना है। Next guys who use the word of Pakistan when Lahore resolution was passed. तो गाइस जब करारदाद पाकिस्तान पास हुई थी तो मीन के पाकिस्तान का जो वर्ड यूज़ किया गया था किसने किया था, तो गाइस आपने याद रखना बेगम मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने। Option C is the right answer. Next guys question है Pirpur report was presented by. <clears throat> तो गाइस पीरपुर रिपोर्ट किसने प्रेजेंट की थी, तो गाइस आपने याद रखना है राजा सैयद अहमद मेहंदी ने। Option A is the right answer. Guys ये पीरपुर रिपोर्ट का मोस्टली कैंडिडेट्स को नहीं पता होगा, मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफली आपको बताता हूँ ताकि आपको मीन कि आपने ऐसी रटा नहीं लगाना। तो गाइस पीरपुर रिपोर्ट एक्चुअली उन्नीस सौ छत्तीस की बात है। तो गाइस जब कांग्रेस की हुकूमत आई थी ना, तो गाइस उन्होंने ना मुसलमानों पर बहुत ज़्यादा मीन के जुल्म ज़्यादती थी, मीन के काफ़ी ज़्यादा जुल्म हुए थे मुसलमानों पर। तो गाइस फिर क्या हुआ, एक मीन के ना उन्नीस सौ अड़तीस में गाइस एक कमेटी बनी जिसके मेंबर थे गाइस, पहला मेंबर जिसका नाम था गाइस राजा सैयद मोहम्मद मेहदी। गाइस ये पीरपुर के रहने वाले थे, तो इसी वजह से इस रिपोर्ट का नाम पीरपुर रिपोर्ट रख दिया गया। बाकी और भी मेंबर थे, सैयद तकियो हादी थे, तकी हैदी थे, फिर इसके अलावा सैयद अशरफ अहमद थे, इसके अलावा सैयद ज़ाकिर अली थे, इसके फर्दर मौलवी अब्दुल गनी थे, ठीक है, इसके अलावा मियाँ गौसुद्दीन भी थे। तो ये गाइज़ मेंबर थे उस मीन के कमेटी के। तो गाइज़ इन्होंने क्या किया, मीन के इनका काम ये था कि इन्होंने ना पूरे जो भी जुल्म ज़्यादती हुई थी ना गाइज़ उनको मीन के नोटिस करना था, ऑब्जर्व करना था क्या क्या जुल्म मुसलमानों पर किए गए हैं। तो गाइज़ आपने ये याद रखना है जब इन्होंने प्रेजेंट की थी ना रिपोर्ट गाइज़ वो डेट भी पूछी जाती है, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अठतीस को प्रेजेंट की गई थी जो भी मीन के इन्होंने रिपोर्ट मीन के जो भी ऑब्जर्वेशन इकट्ठी की थी। तो प्रेजेंट कब की थी, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अठतीस को। और गाइज़ वो आपने वो पेजेस भी याद रखने हैं गाइज़ नाइन्टी सिक्स पेजेस पर मुश्तमिल थी, ये भी क्वेश्चन बना है, ठीक है। और गाइज़ उस रिपोर्ट में मीन के क्या क्या चीज़ें डिस्कस की गई थी गाइज़, वो जो भी जुल्म ज़्यादती हुई थी ना, जैसा कि वो इंडिया ने जो भी कांग्रेस के रूल बनाए गए थे कि गाय को आपने ज़िबा नहीं करना, इसके अलावा गाइज़ अजान पर पाबंदी थी, फर्दर गाइज़ गांधी की जो तस्वीर है उसकी आपने मीन के इबादत करनी है, इसी तरह स्कूलों में कांग्रेस के परचम लहराए जाते थे। तो ये मीन के उस रिपोर्ट में ये अनुमान शामिल थे, ठीक हो गया। तो ये था थोड़ा सा पीरपुर रिपोर्ट से रिलेटेड, मैं उम्मीद करता हूँ आपको थोड़ा सा आइडिया हो चुका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Pakistan joined the atomic club on. तो गाइस ये आपने याद रखना है उन्नीस सौ अट्ठानवे में ज्वाइन किया था अटामिक क्लब को। Option B is the right answer. Guys अगर वीडियो की समझ आ रही है, वीडियो से नॉलेज मिल रहा है, तो आपने वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में लाजमी फीडबैक देना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। गाइस आज की वीडियो का जो मैं टारगेट रख रहा हूँ ना लाइक का, गाइस पाँच सौ टारगेट रख रहा हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ आप बहुत जल्द इसको कंप्लीट कर देंगे। और गाइस जब पाँच सौ कंप्लीट लाइक हो गए वीडियो को तो गाइस मैं नेक्स्ट पार्ट फिर ही अपलोड करूँगा, अदरवाइज मैं पार्ट नेक्स्ट नहीं अपलोड करूँगा। तो गाइस देखें इतना तो आप कर ही सकते हैं ना, एक से दो सेकंड लगेंगे आपको कमेंट करने में और लाइक करने में। मैं भी तो इतना आपके लिए टाइम निकाल रहा हूँ, दो दो घंटे मुझे वीडियो बनाने के लिए, मीन के स्लाइड्स बनाते हुए फिर वीडियो को एडिट करते हुए लग जाते हैं। तो भाई इतना तो आपका हक बनता है ना। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप बहुत जल्द स्टार्ट कर पूरा कर देंगे। नेक्स्ट का इस क्वेश्चन है women join All India Muslim League in. तो गाइज ये आपने याद रखना है उन्नीस में ज्वाइन किया था ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को। Option D is the right answer. Next guys question है हु वाज कायरल रेडक्लिफ। तो गाइस ये आपने याद रखना है, ये एक लॉयर थे। Option D is the right answer. Next guys which country recognised Pakistan first after its independence. तो गाइस सबसे पहले आज़ादी के बाद किस कंट्री ने पाकिस्तान को मिन के तस्लीम किया था? तो गाइस ये आपने या नाम याद रखना है, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, ईरान ने। Option C is the right answer. Next guys question है forests in Pakistan are dash percent of its total territorial area. तो गाइस ये आपने याद रखना है 4.8% है। Option is the right answer. Next guys आ जाता है the first recipient of Nishan Haider in Pakistan was. तो गाइस सबसे पहले जो निशान हैदर दिया गया था गाइस वो सरवर थे। Option D is the right answer. Next guys आ जाता है integration of West Pakistan one unit was made in. तो गाइस ये वन यूनिट मैं आपको रिसेंटली वीडियो में बता चुका हूँ, मीन के ये इलेक्ट्रिसिटी के लिए सेम यूनिट अप्लाई किया गया था। तो गाइस ये आपने याद रखना है, ये 1955 में किया गया था तमाम सूबों के लिए। Option C is the right answer. Who was the prime minister of Pakistan when our 1956 constitution was framed. तो गाइस हमने उस प्राइम मिनिस्टर का नाम बताना है जब 1956 का मीन के कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम किया गया था। तो गाइस आपने नाम याद रखना है, चौधरी मोहम्मद अली थे उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर। ठीक हो गया। गाइस आपने ये भी याद रखना है पहला जो हमारा मीन के कॉन्स्टिट्यूशन था ना गाइस वो 1956 के मीन के बना था। ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। दूसरा उन्नीस सौ बासठ में, तीसरा गाइस उन्नीस सौ तिहत्तर में, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है which national leader of Pakistan was unanimously selected by Muslim world to address the UN. Guys ये अनएनिमसली कहते हैं मुत्तफ़िका तौर पर। तो गाइस कौन से वो हमारे नेशनल लीडर हैं पाकिस्तान के जो मुत्तफ़िका तौर पर मीन के सिलेक्ट हो गए थे यूएन में? तो गाइस ये आपने नाम याद रखना है Ziaul Haq. Option C is the right answer. Next guys आ जाता है when India referred the dispute of Jammu and Kashmir to the UN. Guys कब रेफर किया था ये जो डिस्प्यूट मीन के जम्मू एंड कश्मीर का तनाज़ा था ना, ये यूएन में कब रेफर किया था इंडिया ने? तो गाइस ये आपने गाइस नाम याद रखना है उन्नीस सौ सैंतालीस में। Option A is the right answer. Next guys question हमारा who laid the foundation of British India Association. तो गाइस आपने ये नाम याद रखना है सर सैयद अहमद खान थे। Option A is the right answer. Next guys first population census in Pakistan was conducted in. तो गाइस पहली जो मर्दमशुमारी थी वो कब हुई थी? आपने नाम याद रखना है उस ईयर का उन्नीस सौ इक्यावन में। Option B is the right answer. Next the length of Indus river is dash kilometre. तो गाइस आपने लेंथ याद रखनी है इकतीस सौ पाँच किलोमीटर है length. Option A is the right answer. Dash is the oldest barrage of Pakistan. तो गाइस ये जो हमारा सखर बैराज है ना ये सबसे पुराना बैराज है। Option B is the right answer. Next guys question हमारा which dam was built first by Pakistan. तो सबसे पहला गाइस जो डैम था वो था Warsak dam. Option B is the right answer. Next guys question है division of military assets between Pakistan and India after their independence was fixed at the ratio of. तो गाइस आज़ादी के बाद पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो मिलिट्री एसेट्स की डिवीजन थी ना, हमने उसकी रेशो बतानी है। तो गाइस आपने ये याद रखना है, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, 36.64% की रेशो थी। Option D is the right answer.
Next guys, in a republic head of the state is known as, तो गाइज ये आपने याद रखना है, प्रेसिडेंट जाना जाता है। Option C is the right answer. Next guys question है, who was the first chief justice of Supreme Court of Pakistan? तो गाइज पहले चीफ जस्टिस कौन थे? Abdul Rashid. Option A is the right answer. Next guys question है, Pashtuns form dash percent ratio of population in Afghanistan. तो गाइस अफगानिस्तान में हमने पश्तून्स की रेशो बतानी है। तो गाइस आपने ये याद रखना है forty percent. Option D is the right answer. The Shandur Pass connects Chitral with, तो गाइज ये आपने याद रखना है, ये शंडर पास है ना, ये चित्राल को और किसको कनेक्ट करता है आपस में? गिलगित को। Option A is the right answer. Karakoram highway between Pakistan and China was completed in, तो गाइज सबसे पहले आपने ये याद रखना है काराकोरम हाईवे किन इनके पाकिस्तान और चाइना के दरमियान है और ये कब कंप्लीट हुई थी? तो गाइज आपने ये याद रखना है उन्नीस सौ अठहत्तर में। Option D is the right answer. Next guys आ जाता है tomb of Khwaja Farid is in, तो गाइज इनका कहाँ में इनके किला है? तो गाइज आपने ये याद रखना है कोट मिठन में। Option A is the right answer. Next guys, Nanga Parbat is the highest peak of, तो गाइज ये आपने याद रखना है ये हिमालय की रेंज में आती है और पाकिस्तान की दूसरी मीन के ये बड़ी चोटी है, ये भी आपने याद रखना है। Next guys, river Kabul joins Indus river near, तो गाइज कहाँ मीन के ये ज्वाइन करता है रिवर काबुल? आपने याद रखना है अटक के करीब। Option C is the right answer. The chairman of National Economic Council is, तो गाइज प्राइम मिनिस्टर ही होता है, ये भी आपने याद रखना है, चेयरमैन जो नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल का। Next guys, who was the first Muslim governor of Punjab? तो गाइज सरदार अब्दुल रऊफ निश्तर। गाइज ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन हमारा, objective resolution was presented in the constituent assembly in, तो गाइज आपने ये डेट याद रखनी है, सेवन्थ मार्च उन्नीस सौ उनचास को प्रेजेंट की गई थी। Option B is the right answer. The only vice president of Pakistan was, तो गाइज आपने नाम याद रखना है नूरुल अमीन थे। Option A is the right answer. What is the minimum age of senator under 1973 constitution? तो कितनी कम से कम एज होनी चाहिए एक सेनेटर के लिए? तो गाइज जो उन्नीस सौ तिहत्तर के आइन में मेंशन है, तो आपने याद रखना है thirty years. Option B is the right answer. Term of the office of Election Commission of Pakistan, तो गाइज इलेक्शन कमीशन की कितनी टर्म होती है, मीन के कितने साल पर मुहित है? पाँच साल पर। Option C is the right answer. Next guys question है, on the advice of prime minister and chief minister, president and governor are bound to dissolve the assemblies within, तो गाइज ये 48 आवर्स के अंदर मीन के प्रेसिडेंट असेंबलीज को डिसॉल्व कर सकता है, ये आपने याद रखना है। Option B is the right answer. The only Muslim women who attended round table conference, guys round table conference जिसे हम गोल मेज कॉन्फ्रेंस भी कहते हैं, तो गाइज हमने वो मुस्लिम खतून का नाम बताना है ना मीन के जिन्होंने अटेंड की थी, तो गाइज ये आपने याद रखना है Begum Jahanara Shahnawaz. Option C is the right answer. Next guys आ जाता है the British sold the Kashmir to Gulab Singh Dogra under the treaty of, तो गाइज ये आपने याद रखना है ट्रीटी ऑफ अमृतसर के तौर पर, मीन के इस अंडर के तहत कश्मीर को सोल्ड कर दिया, बेच दिया गया था गुलाब सिंह डोगरा को। Option A is the right answer.
नेक्स्ट गाइस आ जाता है doctor Abdul Salam first Nobel Prize recipient of Pakistan got his PhD degree from which university. तो गाइस किस यूनिवर्सिटी से इन्होंने पीएचडी की डिग्री हासिल की थी? तो गाइस ये आपने याद रखना है यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज से, ठीक है। और पाकिस्तान के पहले मीन के जो नोबेल प्राइज़ जिनको मिला था गाइस वो डॉक्टर अब्दुल सलाम थे, ये भी आपने याद रखना है। Habba Khatoon his famous poetess of which language. तो गाइज़ ये आपने नाम याद रखना है, ये जो हब्बा खतून थे ना गाइज़ ये एक कश्मीरी ज़ुबान में मीन के ये पोइटेस थी, ये अपने नाम याद रखना है। ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है। Option C is the right answer. Renowned Urdu writer Mushtaq Ahmad Yousfi by profession was. तो गाइज़ ये एक बैंकर थे, ये आपने या, याद रखना है। Option B is the right answer. Lowari Pass connects. तो गाइज़ ये जो लॉरी पास है ना ये दीर और चित्राल मीन के इनको कनेक्ट करते हैं। Option B is the right answer. Next guys आ जाता है the Quaid Azam resign from the membership of Imperial Council on account of. तो गाइज रॉवलेट एक्ट के तहत मीन के कायदे आज़म ने रिजाइन दे दिया था। Option B is the right answer. Guys ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है Watergate scandal is related to. तो गाइज ये आपने याद रखना है ये स्पाइंग मीन के एक जसूसी ही थी Watergate scandal. Option C is the right answer. Next guys Pakistan installed her first nuclear power station in Karachi with the cooperation of. तो गाइस ये मैंने आपको वैसे बता दिया, क्वेश्चन थोड़ी ये रिपीट हो चुका है, कनाडा इसका राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है the Quran and Sunnah are declared the supreme law of Pakistan under the amendment. तो गाइस ये आपने याद रखना है ये नाइन्थ अमेंडमेंट में आता है। Option A is the right answer. कपास का फूल इज़ रिटन बाय। तो गाइज ये आपने याद रखना है ये अहमद नदीम कासमी ने में लिखी थी। तो option B is the right answer. Next guys question है who was Pakistan first ambassador to US. तो गाइज पाकिस्तान के पहले जो एम्बेसडर थे ना यूएस में, तो गाइज अब्दुल हसन अस्फहानी, आपने ये नाम याद रखना है। Option B is the right answer. Next guys in the total area of Pakistan the share of Punjab is about. तो गाइज आपने याद रखना है 25% मीन के पंजाब का शेयर है। Option B is the right answer. The cultural centre of Gandhara civilization was situated at. तो गाइज टेक्सला में है। Option D is the right answer. Guys ये भी क्वेश्चन पूछा गया है पास पेपर में। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन है इन उन्नीस सौ बासठ which organisation of Muslim world was formed. तो गाइज कौन सी ऑर्गेनाइजेशन किस नाम से बनाई गई थी उन्नीस सौ बासठ में? तो गाइज आपने नाम याद रखना है Rabita Ulama Islami. Option A is the right answer. Next guys question है East India Company came to India for trade during the reign of Mughal emperor. तो गाइस किसके दौर में आई थी ईस्ट इंडिया कंपनी मीन के तजारत की गर्ज से तो इंडिया में? तो आपने गाइस ये याद रखना है जहांगीर के दौर में। Option B is the right answer. Next guys identify the musician who compose the national anthem of Pakistan. तो गाइस किसने मीन के कंपोज किया था अपने कौमी तराना को? तो गाइस आपने याद रखना है Abdul Karim Chagla. Option C is the right answer. इस क्वेश्चन है Lake Manchar is the largest lake in the Pakistan and is situated at. तो गाइस सबसे बड़ी जो लेक है आपने नाम भी याद रखना है और गाइस ये कहाँ वाक़ है आपने गाइस याद रखना है दादू में। Option C is the right answer. इस क्वेश्चन है identify the largest agency of FATA by area. तो गाइस एरिया के अकॉर्डिंग साउथ वजीरिस्तान ये आपने याद रखना है। Option A is the right answer. Next guys to which of the following dynasties Razia Sultana the ruler of Indian subcontinent belong to. तो गाइस ये आपने याद रखना है इनका जो ताल्लुक था स्लेव डायनेस्टी से था। गाइस ये एस की जगह डी आता है, स्लेव डायनेस्टी से था, ये आपने नाम याद रखना है। Option A is the right answer. The length of famous Khyber Pass is dash kilometre. तो गाइस आपने ये याद रखना है, इसकी 53 किलोमीटर इसकी लेंथ है खैबर पास की। Next guys, first battle of Panipat was fought in 1956 AD between. तो गाइस ये आपने याद रखना है, जो पानीपत की पहली जंग लड़ी गई थी ज़हीरुद्दीन बाबर एंड इब्राहिम लोदी के दरमियान। Option C is the right answer. Next guys, Quaid Azam resign from the Indian National Congress as protest against. तो गाइस ये आपने याद रखना है, गांधी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के मीन के अगेंस्ट उन्होंने कायदे आज़म ने रिजाइन दे दिया था। कहाँ से? इंडियन नेशनल कांग्रेस से। Option C is the right answer. Next guys, आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निसाब in relation to gold as prescribed in Zakat and Ushr ordinance in 1980 is. तो गाइज ये आपने याद रखना है कितनी मीन के मेंशन की गई है ऑर्डिनेंस 1980 के उशर ऑर्डिनेंस के तहत। तो गाइज आपने याद रखना है 87.48 grams. Option C is the right answer. ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने 500 Mcqs की प्लेलिस्ट का पहला पार्ट आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है। तो गाइज़ मैं उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ा बहुत भी नॉलेज मिला है तो आपने वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और कमेंट सेक्शन में लाजमी फीडबैक देना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। गाइज़ नेक्स्ट जो पार्ट आएगा वो 100 से लेकर 200 तक मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। ठीक हो गया, तो आपको मैंने वो टारगेट बताया हुआ है, 500 लाइक वीडियो पर आएंगे तो गाइज़ फिर मैं नेक्स्ट पार्ट अपलोड करूँगा, अदरवाइज़ मैं फिर नहीं अपलोड करूँगा। ठीक हो गया, तो गाइज़ आखिर पे यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नुज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।